ट्रेडिंग 360 में गाइस आपका फिर से स्वागत करता हूँ एक नए स्टॉक SIKKO INDUSTRIES लिमिटेड के साथ। और मैं बात करूँ अगर इसकी तो ये जो है ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड्स, फंगिसाइड्स और तो फंगिसाइड्स और फर्टिलाइजर्स में डील करती है कंपनी SIKKO INDUSTRIES लिमिटेड। काफ़ी शानदार इन्होंने रिजल्ट्स पेश किए हैं। छोटे से मार्केट कैप की कंपनी है बट काफ़ी अच्छा रिटर्न अपने निवेशकों को दे रही है। कल चांसेस हैं कि मार्केट कल अच्छे खासे करेक्शन मोड में आपको दिखेगा, बट फिर भी चांसेस है कि ये स्टॉक अपनी तेज़ी बरकरार रखेगा। तो गाइज़ मैं इस स्टॉक को कवर करना चाहूँगा आज के वीडियो में। बात करें इसके मार्केट कैप की, जो एक सौ उनतीस करोड़ का मार्केट कैप है, 115 के रुपये पे अभी ट्रेड कर रहा है स्टॉक, 115 का ही बावन बी खाई है। तो ये जो है अपने ऑल टाइम हाई पर ही अभी ट्रेड कर रही है। बुक वैल्यू की बात करें तो उन्नीस रुपये के आसपास की है। स्टॉक का पीई जो है वो बहुत अंडर वैल्यूड है अगर कंपेयर करते हैं हम इंडस्ट्री के पीई से। और R O E and R O C जो है वो टेन के आसपास है। आर ओ सी जो है वो तेरह के तेरह परसेंट के आसपास है। आर ओ ई की बात करें तो दस परसेंट के आसपास है। अपने निवेशकों को ये छः महीने में इसने एक सौ चौबीस परसेंट का रिटर्न दिया है और बात करें तीन महीने की तो एक सौ छप्पन परसेंट का रिटर्न दिया है। कंपनी पर दो करोड़ का, डेढ़ करोड़ का ऑलमोस्ट डेट है, एक करोड़ चौंसठ लाख का डेट है कंपनी पर। और फेस वैल्यू जो है कंपनी की वो दस रुपये के आसपास है। तो वैल्यूएशन के हिसाब से जो स्टॉक है काफ़ी अच्छा स्टॉक है। अब मैं बात करूँगा इस इसके इसके चार्ट की पहले, तो आप देखेंगे इसके चार्ट को कि इसके, आप इसके चार्ट को देखेंगे कि यहाँ से लेके और इस एरिया तक, यानी कि इस इतने टाइम तक स्टॉक ने काफ़ी बड़ा कंसोलिडेशन दिया है। और कंसोलिडेशन की मैं बात करूँगा गाइस कि आप यहाँ से देखेंगे कि नवंबर 2021 से लेके और जब तक इसके रिजल्ट आए हैं, जब जब तक ये स्टॉक अट्ठावन रुपये पर था, तो काफ़ी लंबे टाइम टाइम तक इस पर कंसोलिडेशन रहा। और अब जैसे कि रिजल्ट्स काफ़ी शानदार आए हैं तो एक बड़ी तेज़ी बनी हुई है और आगे भी तेज़ी बनी रहेगी। तो बात करते हैं गाइस इसके फाइनेंशियल की, तो आप फाइनेंशियल देखेंगे इसके कि सेल्स कंपनी की जो जनरेट हुई है वो जून क्वार्टर में सत्रह करोड़ की सेल्स जनरेट हुई है और जो मार्च क्वार्टर में सो पंद्रह करोड़ के आसपास की थी और जून क्वार्टर में दस करोड़ के आसपास थी। तो यहाँ से आप देखेंगे कि अच्छी खासी कंपनी की सेल्स जो है और में बढ़ोतरी हुई है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें गाइस तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट जहाँ उतार चढ़ाव चढ़ाव आपको दिखे दिखाई दिए होंगे काफ़ी ज़्यादा, बट कंपनी ओवरऑल उसके जो कंपनी की बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, तो आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखेंगे तो वो भी इनका अब बढ़ ही रहा है। तो जहाँ माइनस में था वो अब इसका पॉजिटिव की तरफ ही जा रहा है। और आप देखेंगे कि आने वाले टाइम में भी जो स्टॉक है वो कंपनी जो है वो आगे भी अच्छा परफॉर्म करती हुई जाएगी। बट मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन एटलीस्ट इस कंपनी का इस लेवल पर तो हो कि जैसा ये इनका सितंबर क्वार्टर पिछले साल था। सो, फिर भी इसमें एक अच्छी तेज़ी बनी रहेगी गाइस, क्योंकि स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा इन्होंने अच्छे रिजल्ट्स इन्होंने पेश किए हैं। बात करें हम इनके जून क्वार्टर की, तो जून क्वार्टर में कंपनी की जो नेट प्रॉफिट थी वो नेट प्रॉफिट माइनस में थी। आप यहाँ पे देखेंगे माइनस के तीन करोड़ के आसपास की माइनस में थे, जो अब बढ़कर चालीस लाख की प्रॉफिट है। तो चालीस लाख का प्रॉफिट हुआ है कंपनी को, जो इनके जो मार्च क्वार्टर के भी कंपैरिजन में काफ़ी अच्छा है और शानदार है। तो यहाँ से जो तेज़ी बनी हुई है, काफ़ी बाइंग का बाइंग प्रेशर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा जा रहा है। शॉर्ट टर्म में आप अच्छा पैसा ले सकते हैं और अभी 10 से 20 परसेंट के भी आप, आपको प्रॉफिट मिलता है तो आप या इस स्टॉक से एग्जिट भी कर सकते हैं। तो ज़्यादा पैसा ना लगाएं इस स्टॉक में, बट आपको अच्छे खासे रिटर्न दे सकता है। अभी मैं बात करूँ फ्राइडे सेशन की, तो फ्राइडे सेशन में और कुछ सेशन से इसमें दस परसेंट का अपर सर्किट चल रहा है इस स्टॉक में। तो वैसे ही इसमें तेज़ी बनी रहेगी, एटलीस्ट कुछ दिन तक इसमें तेज़ी बनी रहेगी गाइस। आप इस स्टॉक में अपनी एंट्री ले सकते हैं, कुछ स्टॉक इसके लेके डाल लेके डाल सकते हैं, क्योंकि कंपनी की जो वैल्यूएशन है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और दूसरी बात टेक्निक इसके फाइनेंशियल जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और फंडामेंटली भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और इतने लंबे टाइम से जैसा कंसोलिडेशन रहा है तो ये तेज़ी जो है काफ़ी टाइम तक अभी लंबे बने रहेगी। बात करते हैं कंपनी पे, अगर किसी चीज़ का कर्ज अभी कर्जा है या नहीं है तो रिजर्व्स की बात करें गाइस, आप देखेंगे कि कंपनी पर जो रिजर्व्स हैं तो दस करोड़ के आसपास कंपनी के रिजर्व्स हैं अभी, और बोरोइंग कंपनी पर ना के बराबर है दो करोड़ के आसपास, तो कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। और शेयर होल्डिंग की बात करें तो अभी वो शेयर होल्डिंग पैटर्न इनका इन्होंने पब्लिश नहीं किया है बी एस ई पर। तो इस SIKKO INDUSTRIES बाय कॉल है गाइस, एटलीस्ट कुछ शेयर्स इसके ले सकते हैं। अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट अमाउंट दस हज़ार का है तो आप इसमें कम से कम पाँच हज़ार के आप इस शेयर आप ले सकते हैं इस स्टॉक के। और दस से बीस परसेंट की अगर आपको तेज़ी इसमें दिखाई देती है तो गाइस आप इसमें से प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हैं। तो शॉर्ट टर्म के लिए एक अच्छी बाय कॉल है। आपको ये स्टॉक जो है जल्दी से जल्दी आपको 150 170 तक जाते हुए दिखाई देगा, क्योंकि वैल्यूएशन पे काफ़ी अंडर वैल्यूड स्टॉक है और अच्छा परफॉर्म किया है इसने मार्च मार्च के क्वार्टर से और पिछले साल जून के क्वार्टर से। तो मेरे एंड से बाय कॉल है गाइस, बाकी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी डिस्कस कर सकते हैं। तो thank you so much guys and all the best.